Welcome 3 यानी कि welcome to the jungle की एक ANNOUNCEMENT वीडियो आई है और ये कुछ अलग है और अनोखी है। मतलब कोई सीन नहीं था मूवी से, मैं मानता हूँ, बट तीन मिनट बाईस सेकंड की वीडियो है और एक भी सेकंड बोर नहीं किया वीडियो ने। तीन मिनट बाईस सेकंड की वीडियो काफी बड़ी होती है एक ANNOUNCEMENT वीडियो के हिसाब से, और ये टोटल नॉस्टैल्जिया पर चल रही है अभी तक। इसमें मेरे को चार फैक्टर्स लगे जो कि मैंने पॉइंट आउट किए हैं। पहला पॉइंट ये है कि एक Comedy एडवेंचर फिल्म होने वाली है एक्शन जंगल से रिलेटेड। दूसरा ये कि ओरिजिनल वेलकम के जो टाइटल ट्रैक में जो कैचीनेस था ना, वो, वो इसमें भी है, ये भी एकदम इंस्टेंटली अट्रैक्टिव लग रही है। थर्ड पॉइंट ये है कि इसकी कास्ट बहुत बड़ी है, उदय और मजनू नए होने वाले मूवी में, वो मैं मानता हूँ, और उनकी कमी दिख भी रही है इस वीडियो में। हाँ, अक्षय कुमार एज राजीव रिटर्न कर रहे हैं, पर ओरिजिनल वेलकम में जो उदय और मजनू की बात थी ना, वो अलग ही थी, और अगर उनका एक कैमियो भी हो जाता है तो बहुत अच्छा रहेगा। जब नाना पाटेकर से ये बात पूछी गई थी तो उन्होंने जो रिप्लाई दिया तो वो आप सुनिए।
एंड uh, welcome अभी uh, एक अनाउंस हुई है and you are not part of it.
जिसमें हम नहीं कर रहे हैं।
Yeah. So why is it? What is going on about your comeback?
हम, अब उनको लगता है कि हम पुराने हो गए तो इसलिए शायद उन्होंने नहीं लिया। इनको लगता है अब भी हम पुराने नहीं हुए इसलिए इन्होंने ले लिया।
हम्म, मैं पूछती हूँ।
इतना सिंपल है। और कभी आपके लिए।
तो डेफिनेटली उनको बहुत बुरा लगा होगा जब उनको अप्रोच नहीं किया गया welcome 3 के लिए। वैसे एक और अनोखी जोड़ी भी है इसमें मुन्ना और सर्किट की, वो भी एकदम अच्छी लग रही है। कपिल शर्मा शो से कीकू शारदा और कृष्णा है, और Comedy लेजेंड्स परेश रावल, अक्षय कुमार और सुनील शेट्टी यानी कि हेरा फेरी 3 ट्रियो अपना रिटर्न करने वाला है। Singer brothers Mika Singh and Daler Mehndi है जो कि एक्टिंग रोल में शायद पहली बार किसी फिल्म में दिखने वाले हैं, और सबसे बेस्ट जॉनी लीवर और राजपाल यादव भी होने वाले हैं। और चार एक्ट्रेस है दिशा पाटनी, रवीना टंडन, जैकलिन फर्नांडीज एंड लारा दत्ता। अभी तीसरा पॉइंट ये है कि ये जो करेक्टर है ये कौन है, मतलब इसका चेहरा कहीं भी नहीं दिख रहा है और ये ऐसे क्यों दिखाया गया है। शायद कोई सरप्राइज रिवील होने वाला मुझे लगता है Trailer में या फिर टीजर के टाइम पे। और पता नहीं क्यों मुझे अंदर से पहली जो फीलिंग आई वो ये आई कि मजनू है, मतलब उसको ऐसे अभी दिखाया नहीं था कि कोई कंट्रोवर्सी ना हो नाना पाटेकर से रिलेटेड, बट शायद उसका कोई रोल होने वाला मुझे ऐसा लगता है। सिर्फ नाना पाटेकर को अप्रोच नहीं किया क्योंकि अभी तक अनिल कपूर की कोई भी स्टेटमेंट नहीं आई है इस टीजर से। वैसे कुछ टाइम पहले कुछ और रिपोर्ट्स भी आए थे कि welcome 3 कुछ इश्यूज में है, और फिर इसके बाद रिपोर्ट्स आए थे कि अक्षय कुमार ने अपनी फीस नहीं ली welcome 3 और हेरा फेरी 3 के लिए, बट एक डील की है प्रोड्यूसर फिरोज नाडियाडवाला के साथ, शायद अजय देवगन की तरह ही। अजय देवगन भी अपनी गोलमाल अगेन की फीस नहीं ली थी, उन्होंने सैटेलाइट राइट्स और डिजिटल राइट्स का जो कलेक्शन था वो उनके नाम पे था। दोबारा बता दूं कि मुझे इसकी कास्ट बहुत इंप्रेसिव लग रही है। कुछ टाइम पहले अरशद वारसी ने भी एक स्टेटमेंट दी थी इसके बारे में कि welcome 3 काफी बड़े लेवल पर बनी है, इसकी कास्ट, इसका क्लाइमैक्स, इसकी हर चीज बेस्ट होने वाली है, प्रॉपर थिएट्रिकल एक्सपीरियंस देगी ये फिल्म हमें। तो देखो अभी टीजर का वेट कर के बाद ही हम क्रिटिसाइज करना चाहिए अगर कुछ गड़बड़ होती है तो। और ये नॉस्टैल्जिया पर चलने वाली फिल्म है, कोई छोटी चीज नहीं होती नॉस्टैल्जिया। रिसेंटली गदर 2 ने 500 करोड़ कमा लिए इंडियन सिनेमा में सिर्फ नॉस्टैल्जिया के बेस्ड पे। कंटेंट वाइज वो मूवी इतनी अच्छी नहीं थी, इवन 200 करोड़ के लायक भी नहीं थी Gadar 2 content wise, but nostalgia था। बाकी तुम बताओ तुम्हें कैसी लगी वीडियो और तुम क्या सोचते हो इस मूवी के बारे में और एक्टर्स के बारे में और मजनू और उदय के बारे में भी कमेंट करके। और तुम अगर ऐसी वीडियोस और पसंद करते हो तो वीडियो लाइक भी करना और चैनल जरूर सब्सक्राइब करके जाना। देखो बहुत कम सब्सक्राइबर्स ऑलरेडी मेरे, तो चैनल सब्सक्राइब करना और वीडियो लाइक तो करना मैंने बोल दिया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।